कैरेस का मतलब होता है किस करना, टचिंग और होल्डिंग लविंगली, ठीक है, प्यार से किसी से चिपकना, ठीक है। तो जैसे हम प्राइवेट में ये सारे काम करते हैं ना। Hi champs, this is your Prem भैया। Welcome to another important video from class 8 English Honeydew book. मैं बता दूं यार आपको कि हम पढ़ रहे हैं class 8 english honeydew book का चैप्टर नंबर 8 और शॉर्ट मानसून डायरी। और इस चैप्टर से हमने ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट अपलोड कर रखा है। इस पार्ट की लिंक आपको ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर मिल जाएगी या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको फर्स्ट पार्ट की लिंक मिल जाएगी। Please click on the link and watch that video. हाँ, मेक श्योर कि आपने फर्स्ट पार्ट की वीडियो देखी हो, क्योंकि फर्स्ट पार्ट में हमने फर्स्ट पार्ट को पढ़ाने के बाद फर्स्ट पार्ट की जो कंप्रहेंशन चेक क्वेश्चंस थे उसको भी हमने कराए थे। तो that video is most important for you. First part देखने के बाद ही आप सेकंड पार्ट पे आना। हाँ, मेक श्योर कि जो पहली बार हमारी वीडियोस को देख रहे हो यार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये प्रेम भैया तुमसे मिलता रहता है, ठीक है। और घंटे को दबा देना ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले किसे मिले, आपको मिले। So let's start part 2 of chapter number 8, a short monsoon diary written by Ruskin Bond. 27 जून, 27 जून को आखिरी डायरी लिखी थी रस्किन बॉन्ड ने, और उसके बाद पार्ट 2 में सेकेंड अगस्त को उन्होंने अपनी अगली डायरी लिखी। सेकेंड अगस्त को उन्होंने क्या लिखा, अब जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता दूं यार कि ये पूरा चैप्टर ना रस्किन बॉन्ड अपनी डायरी में लिख रहे हैं और उन्होंने डेट वाइज अपनी डायरी में क्या-क्या लिखा है वही पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके पहले हमने जितनी भी डेट्स थे, जून 27 को क्या हुआ था, जून 25 को क्या हुआ था, ये सब हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब आपको पढ़ना है कि भाई 2 अगस्त को क्या हुआ था, ये देख लेते हैं। All night the rain has been drumming on the corrugated tin roof. Author बताते हैं कि बारिश हो रही है और लगातार बारिश हो रही है, पूरी रात बारिश होती रही। बारिश की जो आवाज थी ना वो ड्रमिंग, ड्रमिंग का मतलब अब देखो जो ऑथर था ना वो टिन की छत में रहता था, मतलब ऑथर जिस रूम में रहता था उसका जो छत था वो टीने का छत था। अब जब टीने पर बारिश की बूंदें पड़ती थी तो वो ड्रम की तरह आवाज करती थी, तड़ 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 तड़, ठीक है। अब ये जो टिन था, जब, जब इसका ये जो टिन का छत था ना वो कॉरुगेटेड था। कॉरुगेटेड का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा जो टिन के छत होते हैं ना उसमें नालीदार तरीके से कुछ बनाया जाता है ताकि अगर छत पर पानी गिरे तो वो आसानी से नीचे आ जाए, ठीक है। तो ऑथर का जो टिन का छत था उस पर सारी रात बारिश होती रही और बारिश होने की वजह से टिन जो था ना वो ड्रम बन गया था, उस पर तड़ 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 आवाज आ रही थी। There has been no storm. Author बताते हैं कि भाई उस रात ना, ना तो तूफान आया था ना ही कोई बिजली कड़क रही थी, बस लगातार स्विस लगातार बारिश हुए जा रही थी। और ऐसी वैसी बारिश नहीं थी, कैसी बारिश थी, ट्रॉपिकल डाउनपोर था। ट्रॉपिकल डाउनपोर मतलब ना ज्यादा ठंडी थी ना ज्यादा गर्मी थी, लेकिन लगातार ऐसे ही बारिश हुए जा रही थी, ठीक है। It helps me to lie awake. अब बारिश की आवाज ना मुझे सोने नहीं दे रही थी, मुझे जगने में मदद कर रही थी। एट द सेम टाइम, लेकिन उसी समय it doesn't keep me from sleeping, लेकिन उसी समय मौसम इतना प्यारा था, मौसम इतना खुशनुमा था कि मुझे सोने से भी रोक नहीं पा रही थी बारिश। It is a good sound to read by. अब ऑथर को थोड़ा सा जोक करने का मन करता है, मजाक करने का मन करता है, तो ऑथर कहता है यार ये पढ़ने में कितना अच्छा लगता है। क्या पढ़ने में? The rain outside the quiet within, बारिश बाहर शांति अंदर, बारिश बाहर शांति अंदर, बारिश बाहर शांति अंदर, कितना अच्छा लग रहा है पढ़ने में, ठीक है। तो यही कह रहा है ऑथर कि यार ये पढ़ने में कितना अच्छा लगता है, बारिश बाहर शांति अंदर। And although tin roofs are given to springing unaccountable leaks, हालांकि जो टिन की छतें थी ना उसमें से पानी स्प्रिंगिंग, स्प्रिंगिंग का मतलब क्या होता है, पानी धीरे धीरे नीचे आ रहा था, to let in water. Springing का मतलब क्या होता है, अब हम अब अपनी देसी लैंग्वेज में कहते हैं भाई पानी टपक रहा है, ठीक है, तो उसी को इंग्लिश में स्प्रिंगिंग कहते हैं। ऑथर कह रहा है कि जो मेरी टिन की छत थी ना उसमें से पानी धीरे धीरे टपक रहा था। क्यों टपक रहा था? क्योंकि उस छत में अनअकाउंटेबल लीक्स थी, इतने छोटे छोटे छेद थे कि हम उसे अकाउंट नहीं कर सकते थे, हम उसे ढूंढ नहीं सकते थे, ऐसे छोटे छोटे होल्स से पानी अंदर आ रहा था। और जब पानी टिन की छत से नीचे आ रहा था ना, तो ऑथर को ऐसी फीलिंग आ रही थी, there is a feeling of being untouched by. सबसे पहले तो भाई ऑथर रूम में था तो ऑथर को ऐसा लग रहा था कि बारिश उसे छू नहीं रही है, लेकिन जो टिन की छत से धीरे धीरे पानी टपक रहा था ना, उससे ऑथर को ये फीलिंग आ रही थी कि जैसे ऑथर ना बारिश की टच में है, बारिश की एकदम मतलब कांटेक्ट में है। समझ में आया? चलो अगस्त 2 को तो ये सारी चीजें हुई थी। अगस्त 3 को क्या हुआ था ये देख लेते हैं। अगस्त 3 को ऑथर लिखते हैं कि बारिश बंद हो गई है, the clouds begin to break up, जो बादल है वो धीरे धीरे खुल रहे हैं और बादलों की खुलने की वजह से the sun strikes the hill on my left, जो सूरज देवता है उनकी पहली रोशनी मेरे लेफ्ट साइड पर एक पहाड़ था। मतलब ऑथर कह रहे हैं कि बारिश बंद हो गई है, बारिश बंद होने के बाद बादल भी खुल गए हैं और बादल खुलने के बाद जो सूरज देवता है उनकी रोशनी, उनका जो शाइन है वो कहाँ पड़ रहा है, वो मेरी लेफ्ट साइड पर एक पहाड़ है वहां पर पड़ रहा है। ऑथर और भी बताते हैं कि और उस समय क्या-क्या हो रहा था। ऑथर एक औरत को देखते हैं जो लकड़ियां काट रही थी और उसी समय ऑथर ने क्या सुना, टिंकल ऑफ काउ बेल्स, जो गाय के गले में घंटी बजी होती है ना, तो जब गाय चलती है तो टन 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 आवाज आती है, ठीक है। तो ऑथर कह रहा है कि मैं उसी समय गाय के गले में बंधी जो घंटी होती है उसकी टिंकल सुन सकता था, मैं उसकी झनकार उस समय मैं सुन सकता था। ऑथर आगे बताते हैं कि मैंने एक पेड़ पर देखा, पेड़ किसका था, एक बलूत का पेड़ था, एक ओक का ट्री था। ऑथर ने एक ओक के पेड़ पर देखा कि a crow shakes the raindrops from his feathers and caws disconsolately. Author ने देखा कि एक बलूत के पेड़ पर एक कौवा बैठा हुआ है और कौवा के ऊपर ना बारिश होने की वजह से बारिश की कुछ बूंदें पड़ गई थी, तो वो अपने पंखों से रेन ड्रॉप्स को शेक करता है, झटकारता है, ताकि वो अपने पंखों से बारिश की बूंदों को हटा सके। एंड कॉज डिसकॉन्सोलेटली, और बहुत ही दुखी मन से कौं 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 करता है। क्यों करता है? क्योंकि वो पूरी तरीके से गीला हो चुका था और इसलिए वो थोड़ा सा निराश था, थोड़ा सा वो दुखी था। आगे ऑथर बताते हैं कि water drips from a leaking drain pipe, जो पानी था वो बूंद बूंद करके टिप, टपक रहा था। कहाँ से टपक रहा था? जो बिल्डिंग से बारिश का पानी बाहर निकालने के लिए जो पाइप लगी होती है उसको हम ड्रेन पाइप कहते हैं, ठीक है। तो ड्रेन पाइप से बारिश का जो पानी था वो धीरे धीरे टपक रहा था बूंद बूंद करके। और तभी अचानक ऑथर ने क्या देखा? Clean and pure the song of the whistling thrush emerges like a dark sweet secret from the depths of the ravine. यहाँ पर ऑथर ने देखा यार ये सारी चीजें हो रही थी, तभी अचानक ऑथर को एक बहुत ही साफ सुथरी, एक बहुत ही शुद्ध आवाज सुनाई देती है। ये आवाज किस चीज की रहती है? गाना गा रहा है। कौन गाना गा रहा है? विस्लिंग थ्रश। विस्लिंग थ्रश एक पक्षी है जो सीटी की तरह गाना गाती है, मतलब जैसे हम लोग सीटी बजाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही विस्लिंग थ्रश गाना गाती है। तो ऑथर को विस्लिंग थ्रश का गाना ऐसा लगता है जैसे कि एक बहुत बहुत ज्यादा बहुत ही मधुर एक सीक्रेट आवाज आ रही है। बिल्कुल ऐसी आवाज आप सुन लो, मैं आपको सुना देता हूं विस्लिंग थ्रश की आवाज। तो भाई ये आवाज थी विस्लिंग थ्रश की, और विस्लिंग थ्रश की आवाज ऐसी लग रही थी जैसे बहुत ही मधुर, बहुत ही प्यारा सा कोई सीक्रेट बात बता रहा हो। और ये आवाज कहां से आ रही थी? From the depths of the ravine. जो वैलीज थी, जो घाटियां थी ना, जहां पहाड़ खत्म होते थे ना, वहां पर बहुत गहराई थी, ठीक है, तो उसको हम वैलीज कहते हैं, रवाइन कहते हैं। तो वहां से इस विस्लिंग थ्रश पक्षी की आवाज आ रही थी और घाटियों में से आवाज आ रही थी, इसलिए बड़ा प्यारा आवाज लग रहा था उसका। अब 3 अगस्त के बाद, सीधा 9 डेज के बाद, 9 दिन के बाद ऑथर 12 अगस्त को अपनी डायरी लिखता है। देखते हैं 12 अगस्त को क्या होता है। एंडलेस रेन। ऑथर कह रहा है कि भाई बारिश बंद ही नहीं हो रही है, एंड परमानेंट मिस्ट, और बारिश के साथ साथ ना एक लगातार धुंध, लगातार जो मिस्ट है, मिस्ट का मतलब क्या होता है? कोहरे जैसा होता है, लेकिन कोहरे में क्या होता है, ठंडियों में पड़ती है कोहरा, लेकिन बारिश की वजह से जो धुंध आती है उसको हम मिस्ट कहते हैं। मिस्ट से क्या होता है, अगल बगल हमको ज्यादा कुछ दिखाई नहीं देता, समझ गए। चलो, तो ऑथर कह रहे हैं कि भाई लगातार बारिश हो रही है और 8-9 दिन से लगातार सूरज हमें दिखा नहीं है। क्यों? क्योंकि मिस्ट है, क्योंकि धुंध है, अगल बगल का जो माहौल है ना वो एकदम प्राइवेट है, कोई किसी को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। We have not seen the sun for 8 और 9 डेज। ये मिस्ट, ये धुंध होने की वजह से ऑथर बता रहे हैं कि हमने 8 या 9 दिनों से सूरज को देखा ही नहीं है। एवरीथिंग डैम्प एंड सॉगी, सारी चीजें गीली हो चुकी हैं, सारी चीजें सॉफ्ट हो चुकी हैं, नरम हो चुकी हैं, सॉगी हो चुकी हैं।
Nowhere to go, author कहते हैं कि हम कहीं जा नहीं सकते हैं, हम केवल रूम में ही आगे पीछे कर सकते हैं। और क्या कर सकते हैं हम? हम रूम से ही look out of the window at a few bobbing umbrellas. हम रूम के ही खिड़की से देख सकते हैं कि कुछ लोग अपनी अम्ब्रेलास को लेकर पहले जा रहे हैं फिर आ रहे हैं, फिर जा रहे हैं फिर आ रहे हैं। बॉबिंग का मतलब क्या होता है? आपने अपने फिजिक्स लैब में देखा होगा कि एक बॉब होता है। बॉब का मतलब क्या होता है? एक कोई वजन सी चीज होती है, उसको हम धागे के साथ बाँध देते हैं और उसका काम क्या होता है, पहले इधर जाता है फिर इधर जाता है, पहले इधर जाता है फिर इधर जाता है। तो वो सेम सेम वर्ड का यहाँ पर यूज किया है। ऑथर ने कहा है कि जो अम्ब्रेलास थी, जो छाताएँ थी ना, जो जिन लोगों ने छाता लिया हुआ था वो कभी बॉब की तरह इधर जाते फिर इधर आते, फिर इधर जाते फिर इधर आते। तो इसी के लिए यहाँ पर बॉबिंग वर्ड का यूज किया गया है। ऑथर ने अपने रूम से देखा, अपनी खिड़की के बाहर देखा कि कुछ लोग अम्ब्रेलास लेकर ना बॉब कर रहे हैं। बॉब कर रहे हैं मतलब पहले जा रहे हैं फिर आ रहे हैं, पहले जा रहे हैं फिर आ रहे हैं। समझ में आया? At least it is not cold rain, the hillsides are lush as late monsoon flowers begin to appear. अब ऑथर को इस बात की खुशी है कि ये जो बारिश है ना, ये ठंडी बारिश नहीं है, क्योंकि ऑथर कहाँ रहता है, हमने बताया था रस्किन बॉन्ड मसूरी में रहते हैं और मसूरी में हमेशा ठंड पड़ती है, बर्फ पड़ता है। तो ऑथर इस बात से चलो खुश था कि बारिश हो रही है, कोई बात नहीं, लेकिन एटलीस्ट ये ठंडी बारिश नहीं है, लोगों को ठंड नहीं लग रही है, ये अच्छा है। The hillsides are lush as late monsoon flowers begin to appear. Author बताते हैं कि जो पहाड़ियों का इलाका था ना, वो पूरा खुशनुमा हो गया था, वो लस हो गया था। लस का मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल हो गया था। क्यों हो गया था? क्योंकि जो लेट मानसून फ्लावर्स थे, जो ऐसे फूल थे जो बारिश जब खत्म होने वाली होती है, लेट मानसून का मतलब क्या होता है, ऐसे फूल जो तब उगते हो जब बारिश खत्म होने वाली हो, उन फ्लावर्स को हम लेट मानसून फ्लावर्स कहते हैं। ठीक है, तो ऑथर कह रहे हैं कि भाई बारिश कई दिन से हो रही है और अब बारिश खत्म होने वाली है, इसी के लिए जो लेट मानसून फ्लावर्स हैं जैसे कि वाइल्ड बाल्सम, अब देखो इसकी हिंदी जानने की कोशिश ना करो, आप ऐसे ही फ्लावर्स का नाम याद कर लो, जब भी एग्जाम में आएगा कि हिल साइड में उस समय कौन से फूल लगाए गए थे या कौन से फूल उग रहे थे, तो आप सीधा नाम बता देना कि wild balsam, dahlias, begonias and ground orchids, ये कुछ ऐसे फ्लावर्स थे जो उस समय जब बारिश खत्म हो रही थी तब वो सारी चीजें पहाड़ों पर उग रही थी। समझ में आया? अब यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलो नेक्स्ट देखते हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को क्या होता है। देखो ऑथर नौ नौ दस दस दिन बाद डायरी लिख रहा है भाई, 3 अगस्त को लिखा, फिर 12 अगस्त को लिखा, फिर उसने सीधा थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को लिखा। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त मतलब अगस्त का आखिरी दिन है। देखते हैं क्या होता है इस दिन। It is the last day of August. Author बताते हैं, ऐसा लगता है कि हमें पता नहीं है थर्टी फर्स्ट अगस्त आखिरी दिन होता है। चलो, तो ऑथर ने बताया कि भाई थर्टी फर्स्ट अगस्त आ गया है, ये अगस्त का आखिरी दिन है। And the lush monsoon growth, और जो बहुत ही प्यारे प्यारे जो मानसून में फ्लावर्स उगते हैं, जो प्लांट्स उगते हैं, यहाँ पर ग्रोथ वर्ड किसके लिए यूज किया गया है? ग्रोथ का मतलब होता है केवल बढ़ना नहीं होता, यहाँ पर ग्रोथ एज अ नाउन की तरीके से यूज किया गया है। मानसून ग्रोथ, मानसून ग्रोथ का मतलब क्या होता है? ऐसे फ्लावर्स, ऐसे फ्रूट्स जो मानसून सीजन में फलते हो या जो मानसून सीजन में उगते हो, ऐसे फ्लावर्स, ऐसे प्लांट्स को हम मानसून ग्रोथ कहते हैं। ठीक है, तो ऑथर कह रहा है भाई कि ये अगस्त का आखिरी दिन है और मौसम बड़ा ही प्यारा, बड़ा ही ब्यूटीफुल है, क्योंकि जितने भी मानसून के फ्लावर्स, फ्रूट्स होते हैं वो पौधों पे लद चुके हैं, वो क्या हो चुके हैं, हैज रीच्ड इट्स पीक, वो अपनी चरम सीमा पर है। मतलब सारे पेड़ पौधों पर मानसून सीजन पे जो फ्लावर्स उगते हैं, जो फ्रूट्स उगते हैं, वो लदे पड़े हैं। ठीक है, the seeds of the cobra lily are turning red, signifying that the rains are coming to an end. Author बताते हैं कि जो कोबरा लिली का पेड़ है, अब देखो कोबरा लिली क्या होता है, कोबरा की तरह एक पेड़ होता है बिल्कुल ऐसा, ठीक है। लिली, लिली का मतलब क्या होता है, कुमुदनी का पेड़, ठीक है। आप देख पा रहे हो कोबरा लिली का ये पेड़ है, और जब इसकी जो सीड्स होती है, जब इसकी बीज होती है जो कोबरा लिली की, जब वो रेड कलर की हो जाती हैं तो इसका मतलब क्या होता है, signifying that the rains are coming to an end. इसका मतलब ये वो बता रही हैं कि अगर कोबरा लिली का जो सीड है अगर वो लाल कलर का हो जाता है, इसका मतलब जो बारिश है वो खत्म होने वाली है। ठीक है, in a few days the ferns will start turning yellow. Author यहां पर कह रहा है कि भाई जैसे जैसे बारिश खत्म होगी ना, जो फर्न प्लांट की पत्तियां हैं वो कुछ ही दिनों में पीली पड़ जाएंगी। अब देखो फर्न प्लांट क्या होता है, फर्न एक ऐसा प्लांट होता है जिसमें ना फ्लावर्स उगते हैं, ना ही फ्रूट्स उगते हैं और ना ही इसमें कोई बीज होता है। इस टाइप ऑफ प्लांट को वैस्कुलर प्लांट्स कहते हैं, खाली पौधे कहते हैं। इसमें केवल पत्तियां होती हैं। ठीक है, तो जब फर्न की पत्तियां येलो होने लगेंगी मतलब बारिश खत्म होने वाला है, समझ गए। बट राइट नाउ, लेकिन अभी की बात करें तो ये इस प्लांट की जो पत्तियां हैं वो अभी भी एकदम सख्त हैं, एकदम ठोस हैं और अभी भी वो हरी भरी और एकदम सीधी खड़ी हैं, समझ गए। Ground orchids, Mao lady slipper and the white butterfly orchids put on a fashion display on the grassy slopes of Landour. Author यहां पर बता रहा है कि भाई कुछ ऐसे भी फूल हैं। कौन से फूल? जैसे ग्राउंड ऑर्किड हो गया, इनकी हिंदी नाम ना जानो क्योंकि इंग्लिश नाम खुद ही इतना टिपिकल है कि हिंदी तो और ज्यादा डिफिकल्ट होगी, ठीक है। और आपको एग्जाम में लिखने तो इंग्लिश वर्ड ही है, इंग्लिश फ्लावर्स के नेम ही है, तो आप सीधा इन्हें ही याद करो, ठीक है। तो क्या कहा गया है? कहा गया है कि जो ग्राउंड ऑर्किड्स के जो फूल है, जो माओ लेडी स्लीपर का फूल है, जो व्हाइट बटरफ्लाई ऑर्किड्स का फूल है ना, वो लैंडोर एक जगह है। लैंडोर क्या है? लैंडोर एक जगह है मसूरी में। तो मसूरी में ज्यादातर पहाड़ी होते हैं। तो यहां पर बताया गया है कि लैंडोर की जो ढलान है, जो लैंडोर की जो पहाड़ों की ढलान है ना, वहां पर काफी घास उगे हुए हैं और इन घासों के बीच में से ये फ्लावर्स ऐसे उगे हुए हैं जैसे लग रहा है कि ये जो फूल हैं ये फैशन डिस्प्ले पर रखे गए हैं। ऐसा लग रहा है कि ये इन फूलों को ना आते जाते लोगों को दिखाने के लिए रखा गया है। समझ गया? और भी आगे बहुत सारे फूल हैं जैसे वाइल्ड डहलियास। वाइल्ड डहलियास एक ऐसा फूल होता है जो लाल कलर का होता है, इसके अलावा येलो कलर का भी हो सकता है और इसके अलावा ये मैग्नेटा कलर का भी होता है। मैग्नेटा कलर को, मैगे-, मैगेंटा कौन सा कलर होता है? मैगेंटा भाई पर्पल और रेड का मिक्स होता है, ठीक है। तो यहां पर ऑथर बता रहा है कि जो वाइल्ड डहलियास फूल है वो लाल कलर में, पीली कलर में और मैग्नेटा कलर में उगा हुआ है। कहां से उगा हुआ है? Rear their heads from the rocky crevices where they have taken hold. आप देख पा रहे हो, अब देखो ये पत्थरों के बीच बीच में जो छोटी छोटी जगह होती है, जो छोटे छोटे छेद होते हैं, आप देख रहे हो दो पत्थर मान लो रखा गया, फॉर एग्जांपल एक पत्थर ये है, एक पत्थर यहीं पर हमने और रख दिया, तो इन पत्थरों के बीच में जो थोड़ी सी जगह बचती है उसको हम क्रेवाइसेस कहते हैं। समझ में आया? तो ऑथर यहां पर कह रहा है कि ये जो फूल है दहलियास का, वो इन पत्थरों के बीच में से उग आया है, इन पत्थरों के बीच में से अपने सर को बाहर निकाल कर देख रहा है। रियर का मतलब क्या होता है? टू राइज, अपने सर को बाहर निकाल कर देखना, ठीक है। Where they have taken hold, अब तक ये जो वाइल्ड डहलियास का फूल था ये पत्थरों के नीचे था, लेकिन जैसे ही बारिश की बूंदें इस पर पड़ी ये पत्थरों के बीच में से उगने लगा है। समझ में आया? अब स्नेक्स एंड रोडेंट्स, ये तो बात हो गई फूलों की कि कहां-कहां फूल उगे हुए हैं। अब बात होगी भाई सांप, जो चूहे हैं और जो सांप है ना, flooded out of their holes, वो अपने होल्स, अपने बिल से बाहर आ गए हैं। क्यों? क्योंकि इनका जो होल है, इनका जो सुरंग इन्होंने बनाया है जमीन के अंदर रहने के लिए, उनमें पानी भर गया है। अब ये कहां रह रहे हैं? अब ये सांप और ये चूहे अब कहां रह रहे हैं? टेक शेल्टर इन रूफ्स, ये लोग छतों के नीचे रुके हुए हैं। ये लोग जो सीढ़ियों के नीचे, हमारे सीढ़ियों के नीचे जो को थोड़ी सी जगह होती है ना, वहां पर आपको मिल जाएंगे ये सांप और ये चूहे। अब गोडाउन्स, जो लोगों को सामान रखने के लिए हम गोडाउन बनाते हैं ना, वहां पर भी ये सांप और चूहे आपको मिल जाएंगे, क्योंकि इनका जो होल है, इनका जो सुरंग इन्होंने बनाया है अपने रहने के लिए, उसमें पानी भर गया है। समझ में आया? उसी समय ऑथर देखता है कि एक श्रिउ, श्रिउ का मतलब क्या होता है? छछुंदर, हम इसे हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। In, uh, finds its Hindi equivalent in the next sentence. हाँ देखो यहाँ पर बताया गया ना, अश्रिउ, श्रिउ का मतलब क्या होता है? छुछुंदर। यहाँ पर इसकी दादी माँ बता रही है। चलो मैं आपको आगे बताता हूँ। यहाँ पर लिखा गया है ऑथर ने देखा कि एक छछुंदर है जिसको ज्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा, वीक ऑफ आई साइट। ये छछुंदर ना थोड़ा अपनी नजरों से कमजोर है। ब्लंडर्स अबाउट द रूम, ये छछुंदर इसे समझ नहीं आ रहा कहां जाए, ये आगे पीछे रूम में इधर उधर भाग रहा है।
Much to the amusement of the children. और बच्चे इस छछूंदर के साथ मजे ले रहे हैं, इसे परेशान कर रहे हैं। तभी एक आवाज आती है, don't kill it, admonishes their grandmother. तभी इन बच्चों की जो दादी माँ होती है ना, उन्हें एडमोनिशेस, उन्हें डांटती है, उन्हें कहती है कि मत मारो इस छछूंदर को। क्यों? क्योंकि छछूंदर्स are lucky, they bring money. क्योंकि छछूंदर काफी लकी होते हैं, काफी भाग्यशाली होते हैं, और जिस घर में छछूंदर होता है उसमें पैसे बहुत आते हैं। तो दादी माँ ने कहा भाई इस छछूंदर को परेशान मत करो बच्चों, क्योंकि जब तक छछूंदर हमारे घर में है तब तक पैसा आएगा, ठीक है। तो समझ रहे हो पैसा आने का क्या जरिया है, छछूंदर। छछूंदर घर में लाओ पैसा आएगा, ठीक है। And sure enough I receive a cheque in the mail. अब जब दादी माँ बताती हैं कि छछूंदर घर में है, इसे परेशान मत करो क्योंकि अगर छछूंदर घर में होता है तो पैसा आता है। अब इस बात पर ये ऑथर जो रस्किन बॉन्ड है ना, वो भी थोड़ा सा विश्वास कर लेता है। क्यों? क्योंकि ऑथर कहता है यार दादी माँ के बात पर मुझे पूरा बिलीव है, क्योंकि I receive a cheque in the mail. क्योंकि जो ऑथर है रस्किन बॉन्ड, उन्होंने कुछ काम किया होगा और उन्हें आज ही उस काम का चेक मिला है, पैसे मिले हैं, ठीक है। तो इसलिए ये ऑथर कह सकता है कि हाँ छुछुंदर लकी है, ठीक है। Not a very large one. Author कहता है कि मुझे भाई चेक तो मिला है, छुछुंदर घर में है, ये मेरे लिए लकी है और इसी के लिए मुझे आज कुछ पैसे मिले हैं। बहुत ज्यादा तो नहीं है पैसे, not a very large one, but welcome all the same. लेकिन जो कुछ भी है उस पैसे से मुझे खुशी मिली है, इसलिए छुछुंदर मेरे लिए क्या है, लकी है, मेरे लिए भाग्यशाली है। अब चलो, अब देखो यहां पर क्या होता है, 31 अगस्त के बाद थर्ड ऑफ अक्टूबर को ये ऑथर अपनी डायरी लिखता है। क्या लिखता है? कहता है कि we have gone straight from monsoon into winter rain. Author कहता है कि भाई अब देखो जो बरसात के मौसम में बारिश पड़ रही थी अभी तक, ना ज्यादा ठंडी ना ज्यादा गर्मी, वो बारिश अब खत्म हो चुकी है। अब हम कहां पर आ चुके हैं? अब हम ठंडियों की बरसात में आ चुके हैं। अब मसूरी में ठंडियों की बारिश हो रही है, एकदम ठंड ठंड पानी पड़ रहा है। स्नो एट हायर एल्टीट्यूड्स। अब जो बारिश हो रही है, जो विंटर रेन है, इसकी वजह से जितने भी पहाड़ियों वाला इलाका है, जितने भी ऊंचे स्थान है, वहां पर बर्फबारी भी हो रही है। After an evening hailstorm, the sky and hills are suffused with a beautiful golden light. Author कहता है कि कल शाम को बर्फबारी हुई थी और उसकी वजह से जो आसमान है वो काफी साफ है, जो पहाड़ है उन पहाड़ों पर और इस पूरे आसमान पर ना रंग भर गया है। सफ्यूज्ड का मतलब टू कलर, किसी चीज में रंग भर जाना, ठीक है। तो ऑथर कह रहा है कि भाई शाम को बर्फबारी हुई थी और इसके बाद जो पूरा आसमान है और जो पूरा पहाड़ है ना, इसमें रंग भर गया है। किस तरीके का रंग? With a beautiful golden light. एक सुनहरा सुनहरा सा रंग पूरे आसमान में, पूरे पहाड़ पर फैल गया है। क्यों? क्योंकि पूरा मौसम साफ हो गया है बर्फबारी के बाद। समझ में आया? चलो अब आगे बढ़ते हैं, 26 जनवरी को क्या होता है ये देखते हैं। Winter rains in the hills. अब पहाड़ों पर ठंडियों के मौसम में जो बारिश होती है उसमें कैसा माहौल होता है, इसको दिखाने के लिए ऑथर ने ना एक पूरी Poem लिखी है। In the hushed silence of the house से लेकर यहां तक लोनलीनेस तक इन्होंने पूरी Poem लिखी है। इस Poem में इन्होंने डिस्क्राइब किया है कि मसूरी में जब ठंड के मौसम में बारिश होती है तो उस समय क्या माहौल होता है। चलो पढ़ते हैं। In the hushed silence of the house when I am quite alone and my friend who was here has gone. Author कहते हैं मैं अपने घर में बिल्कुल अकेला बैठा हुआ हूं। जब मैं बिल्कुल अकेला था, मैं इतना ज्यादा अकेला था कि मेरे अगल बगल हर्स्ड साइलेंस था। हर्स्ड साइलेंस का मतलब अगर कोई सांस भी लेता ना तो इतनी ज्यादा शांति थी कि तब भी आवाज आ जाती मुझे किसी के सांस लेने की भी, ठीक है, तो इतनी ज्यादा शांति थी। और मैं बहुत ज्यादा अकेला था क्योंकि जो मेरा दोस्त है who was here, जो मेरे साथ यहाँ मसूरी में मेरे रूम में रहता था, वो यहाँ से जा चुका है और इसलिए मैं बहुत ज्यादा लोनली, बहुत ज्यादा अकेला हो गया हूँ। वेरी क्वाइट, मेरे अगल बगल बहुत ज्यादा शांति है। As I sit in a liquid silence, क्योंकि जब मैं ये डायरी का पन्ना लिख पा रहा हूँ, लिख रहा हूँ, तब भी मेरे अगल बगल इतनी ज्यादा शांति है, जैसे आप पानी को फर्श पर डालते हो तो पानी फैल जाता है ना, सेम वैसे ही मेरे अगल बगल शांति फैली हुई है। और साइलेंस विद इन, और इसीलिए मेरे मन के अंदर भी एक अजीब तरीके का साइलेंस है, एक अजीब तरीके की शांति है। Surrounded by the rhythm of rain, the steady drift of water on leaves, on lemons, on roof, drumming on drenched dahlias and window panes. Author कहते हैं इसी बीच मुझे बारिश की भी आवाज आ रही थी, बारिश लगातार पड़े जा रही थी। स्टेडी ड्रिफ्ट का मतलब लगातार बारिश हो रही थी, कहां पर? पेड़ के पत्तियों पर, जो नींबू के पेड़ पर जो नींबू लगे थे उस पर भी भाई बारिश हो रही थी, छत पर भी बारिश हो रही थी। और जब ये बारिश की बूंदें डहलियास के पौधे पर पड़ रही थी तो उसे गीला कर रही थी, और जब विंडो के पैन पर पड़ रही थी, जब मेरे खिड़की के शीशे पर पड़ रही थी ना, तो वो ड्रम की तरह तड़तड़ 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 आवाज कर रही थी। ठीक है, आप रिलेट कर सकते हो। While the mist holds the house in a dark caress, और उसी समय ठंड का मौसम था इसलिए जो मिस्ट था, धुंध भी आ गई थी, अगल बगल कुछ नहीं दिख रहा था, जैसे आप फिगर में देख सकते हो, बहुत ज्यादा आपको दिख नहीं रहा है। ठीक है, तो ऑथर कहते हैं कि ये जो मिस्ट था ना, इसने मेरे घर को एकदम प्राइवेट सा बना दिया था, ऐसा बना दिया था जैसे कि डार्क कैरेस। यहाँ पर देखो इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है कि कैरेस का मतलब होता है किस करना, टचिंग और होल्डिंग लविंगली, ठीक है, प्यार से किसी से चिपकना। ठीक है, तो जैसे हम प्राइवेट में ये सारे काम करते हैं ना, सेम ऐसे ही मिस्ट ने मेरे घर को एकदम प्राइवेट सा बना दिया था। As I pause near a window the rain stops and starts again. Author कहते हैं मैं जब ये डायरी लिख रहा था तो मैं थोड़े समय के लिए विंडो के पास गया था, तो मैंने देखा कि भाई उसी बीच बारिश रुकी एक बार और फिर दोबारा भी चालू हो गई। एंड द ट्रीज, और ऑथर ने देखा कि जो पेड़ थे अब वो हरे भरे तो नहीं रह गए थे क्योंकि ठंडियों का मौसम आ गया था, लेकिन अब वो ग्रे कलर के हो गए थे। ग्रे कलर का मतलब बर्फबारी होने की वजह से उनके ऊपर क्या हो गया था भाई, बर्फ पड़े थे तो उनका कलर ग्रे कलर का हो गया था। Menace me with their loneliness, जब ऑथर बाहर पेड़ों को देखता है तो ऐसा लगता है कि ये पेड़ इसे डरा रहे हैं। मिनेस का मतलब क्या होता है, थ्रेटन, किसी को डराना, ठीक है। तो रस्किन बॉन्ड को लगता है कि ये पेड़ अपने अकेलेपन से मुझे डरा रहे हैं जब वो बाहर पेड़ों को देखते हैं, समझ गए। चलो मार्च 23, अब देखो 23 of March last day of Ruskin Bond's diary, इन्होंने इसमें क्या लिखा है चलो देखते हैं। Late March end of winter, इन्होंने कहा है कि भाई मार्च का आखिरी हफ्ता चल रहा है, ठंडियां खत्म होने वाली हैं बिल्कुल। The blackest cloud I have ever seen squatted over Mussoorie, इन्होंने देखा कि 23 मार्च को मसूरी के ऊपर ना पूरे काले बादल छा गए थे, इतने ज्यादा काले बादल थे कि इतना ब्लैकेस्ट क्लाउड रस्किन बॉन्ड ने कभी नहीं देखा था। And then it hailed marbles for half an hour, और उसके बाद अगले आधे घंटे तक लगातार बारिश होती रही और बारिश के साथ साथ मार्बल पत्थर होता है ना सफेद कलर का, उसकी तरह छोटे छोटे बर्फ के गोले भी गिरने लगे थे। Nothing like a hail storm to clear the sky, author कहते हैं कि जब बर्फबारी होती है तो उसके बाद आसमान साफ हो जाता है, लेकिन ये भाई ये तो बारिश हो रही थी, ये बर्फबारी तो हो नहीं रही थी, इसलिए उतना ज्यादा आसमान साफ तो नहीं था, लेकिन इवन एज आई राइट, लेकिन जब मैं ये लिख रहा हूं तब मैं देख पा रहा हूं कि I see a rainbow forming, मैंने देखा कि मेरे सामने एक इंद्रधनुष बना हुआ है, ठीक है। Written by Ruskin Bond, chapter यहीं पर खत्म होता है। कंप्रहेंशन चेक क्वेश्चंस यहाँ पर 1 2 3 4 5 हैं, तो और भी कुछ एक्सरसाइजेज हैं तो अभी तो पॉसिबल नहीं है डिस्कस करना क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लॉन्ग हो जाएगी। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को जरूर देखो, फर्स्ट सेकंड पार्ट दोनों अपलोड हो चुका है। चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटे को दबाना। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।